हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo V30 Pro Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन से message send नहीं हो रहे हैं तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन से मैसेज अगर send नहीं हो रहे तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को ना एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इस ऐप में आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अगले पेज में सबसे ऊपर आपको सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाता है एंड्रॉइड सिस्टम। एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको जो है ना नीचे की साइड स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका एक कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो मैसेज का ऐप होता है ना, इसे आपको उंगली से दबा के रखना है, ठीक है। तो आपका ये छोटा सा पेज ओपन होता है, इसमें आपको ऐप इन्फो, ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। ये आपका मैसेज ऐप का ऐप इन्फो का पेज आता है। इसमें आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। यहाँ पर आपको एक क्लियर कैच का ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में आपको सिस्टम अपडेट आपको लिखना है, ठीक है ना। तो आपको जो है ना नीचे की साइड ना सिस्टम अपडेट का एक ऑप्शन शो हो जाएगा, इस तरीके से इसे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ना ये ऑप्शन मिल जाएगा erase all data factory reset, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। Erase all data factory reset पे टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है ना, यानी कि आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए, ठीक है। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सभी प्रोसेस आपको यूज करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।